नमस्कार दोस्तों, बहुत दिनों से मैं सोच रही थी दोस्तों कि ये रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूं, बट मैं बना नहीं पा रही थी, तो आज फाइनली मैं बनाई हूँ। और साथ में ना मैं लौकी की नमकीन खीर बनाई हूँ, जिसे कि बिहार में हम लोग इसे लौकजाबर भी कहते हैं। और ये दोनों का कॉम्बिनेशन मैं बनाई हूँ। तो देखिए वीडियो बहुत ही अच्छी है और खाने में टेस्टी लगता है ये। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दोस्तों। तो ये मैंने ना हाफ़ के जी लिया है शिमला मिर्च और इसे मैं अच्छे से धो ली हूँ और धो करके पोंछ लिया है मैंने। और अब हम इसे मतलब काट लेंगे। और किस प्रकार से इसे काट करके हम भर के बनाते हैं, तो ये देखिए मैं इस तरह से काट ले रही हूँ। थोड़ा सा किनारे से मैं कट कर ले रही हूँ और ये पीछे से इसकी जो डंटी है हल्का काट लेंगे और इसको बीच से इस तरह से चाकू से काट लेंगे। और इन सबको ना चम्मच के सहायता से बीच का जो है बीज और इसका जो पार्ट है ये थोड़ा सा इसको हम निकाल लेंगे और बीज को पूरा बाहर निकाल लेंगे। और लेकिन नीचे से ना पूरा निकालना नहीं है, केवल ऊपर ऊपर हम इसे निकालेंगे ताकि पीछे से मतलब होल नहीं हो। और जिससे कि हम जिसमें भर करके बनाएंगे ना जब इसका शिमला मिर्च का भरवा है ये, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मतलब इसमें जो है मसाला जो है फिल होगा जब हम स्टफिंग करेंगे तो मसालों का। तो इस तरह से हम इस तरह से ना निकाल लेंगे इसके बीज को अच्छे से। और ये देखिए इस तरह से निकाल लिया मैंने, इसको खाली कर लिया इसको। और ये अगर लंबा है शिमला मिर्च इस तरह से तो दो टुकड़ा में हम काट लेंगे और दोनों में हम भर करके बनाएंगे। और अगर छोटा है तो केवल एक साइड से कट करेंगे। तो ये जो है ना ये इस तरह से इसका निकाल लेंगे पार्ट को। और इसी प्रकार ये भी जो है किनारे से हल्का सा चाकू से पहले कट लगा लेंगे और इसके बाद जो है हम चम्मच के सहायता से निकालेंगे तो अच्छे से निकल जाएगा। नहीं तो चाकू से पीछे से भी कट जाएगा तो हम जब मतलब स्टफिंग करेंगे तो दिक्कत होगी। तो इस तरह से हम चम्मच के सहायता से निकाल लेंगे और इसके बीज को भी निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैं निकाल ले रही हूँ और डंटी को हल्का सा काट के निकाल देंगे। तो इसी तरह से ना मैं सारे जो है निकाल चुकी हूँ। और ये साइड में जो मैं काट के रखी हूँ ना थोड़ा सा ये पार्ट, तो इसको भी हम छोटे छोटे काटेंगे टुकड़े में। और इसका हम जब इसमें स्टफिंग मसाला बनाएंगे उसमें इसको हम फ्राई करेंगे। तो ये मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले रही हूँ। तो वीडियो देख लीजिए पूरा, बहुत ही अच्छा ये लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब दोस्तों आप अगर बनाएंगे ना तो बार बार बनाना चाहेंगे, इतनी अच्छी लगती है ये शिमला मिर्च की भरवा। तो ये मैं छोटे छोटे काट ली हूँ। और ये मैंने बड़े आकार के चार प्याज ली ली हूँ और इसे भी मैंने छोटे छोटे में काट ली हूँ। और ये चार मैं हरी मिर्च भी ली हूँ। तो तीखा आप जितना कम बेसी पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसमें मिर्च डालिए। तो ये तीखा वाले मिर्च है, थोड़ा इसकी जो है ना चटपट से मतलब बनता है ना भरवा, तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो ये जो है, और फिर मैं चार मीडियम साइज़ का जो टमाटर ली हूँ पके हुए बढ़िया सा, और इसे भी हम छोटे छोटे काट लेंगे।
तो ये इस तरह से मैं सारे जो है टमाटर भी काट ली हूँ, प्याज और हरी मिर्च को मैंने काट लिया है। और अब हम इसमें थोड़ा सा लेंगे अदरक और लहसुन। तो ये थोड़ा सा मैं एक इंच टुकड़ा मतलब अदरक का ली हूँ और थोड़ा सा मैं लहसुन ली हूँ। तो इन सबको ना क्या करेंगे कि हम अलग से इसका पेस्ट बना लेंगे अदरक लहसुन का। तो मैं हटा दे रही हूँ और इसका पेस्ट बना लूँगी मैं। और एक कढ़ाई मैं चढ़ाई हूँ गैस पर अब, और इसमें हम डालेंगे तेल। तो थोड़ा सा ही तेल डालेंगे पहले, और इसमें तो लगभग ये तीन या चार टेबल स्पून के करीब तेल डाला है मैंने। और इसमें हम इस सबको डाल करके ना फ्राई कर लेंगे पहले। ये जो हमने खाली करके रखा है ना, तो इसे हम पहले फ्राई कर लेंगे ना। तो फ्राई करने से क्या होता है कि जब हम इसमें आ, मसाला जब हम स्टफिंग करेंगे, भरेंगे ना, तो उसके बाद बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना पड़ेगा। नहीं तो बाद में फ्राई करने पर क्या होता है ना कि इससे मसाला जो है निकलने लगता है। तो इसे हम पहले ही फ्राई कर लेंगे। हाँ, उलटते पलटते हुए इसे हम पहले फ्राई कर लेंगे, मतलब इसे हम सेलो फ्राई के करेंगे। तो इसे हम इस तरह से ना फ्राई कर लेंगे, कम से कम दो से तीन मिनट लगेगा इसको इस तरह से फ्राई करने में। और और जब हम बाद में इसमें स्टफिंग करेंगे उसके बाद भी हम हल्का सा बाद में फ्राई करेंगे, तो वो मैं दिखाऊंगी वीडियो में, वीडियो में बने रहिएगा। तो ये इस तरह से पलटते पलटते हुए इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो ये मैं ना दो मिनट के करीब इसे फ्राई की हूँ और अब हम इसे निकाल लेंगे ये। तो ये मैं सब निकाल ले रही हूँ और इसे हम रख देंगे थोड़ा ठंडा हो जाए। और अब हम ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है मतलब, तो अब इसे रख देंगे। और अब हम इसमें तेल डालेंगे और, तो ये मैं और तीन टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें तेल डाला है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और इसमें हम डालेंगे कटे हुए ये प्याज जो बारीक हमने काट के रखा है, और हरी मिर्च जो हमने काट के रखा है इसे भी, और टमाटर बाद में डालेंगे। पहले हम प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे हल्का, जब तक कि इसका कलर जो है थोड़ा चेंज नहीं हो जाता है मतलब। तो थोड़ी देर इसे हम भूनेंगे। और ये थोड़ा सा देखिए ये मैं भून ली हूँ। तो इसके बाद अब इसमें हम टमाटर कटे हुए डाल देंगे और इसे भी डाल करके हम अच्छे से भून लेंगे। और अब जो है हमने जो शिमला मिर्च का आगे का जो पार्ट थोड़ा सा काट के रखा था छोटा छोटा ये टुकड़ा में, तो इसे भी हम इसमें डालेंगे और इसे भी डाल करके हम भून लेंगे। तो दोस्तों ये डालना बहुत ज़रूरी है। शिमला मिर्च जब भी भरवा बनाते हैं थोड़ा बहुत इसमें काट करके डाल दीजिए।
तो उससे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अंदर में जो स्टफिंग करते हैं उसका। और ये मैंने नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें हम मसाला डालेंगे थोड़ा, तो धनिया पाउडर मैंने डाला है, जीरा पाउडर मैंने डाला और ये लाल मिर्च पाउडर जितना तीखा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग डालिए। और ये थोड़ा सा गरम मसाला मैंने डाला है। और ये अगर आपके पास है तो आमचूर पाउडर थोड़ा सा डालिए, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है। और ये थोड़ा सा मैं हल्दी, एक टेबल स्पून के करीब हल्दी मैंने डाला है। तो इन सबको डाल करके अच्छे से मिला करके हम भून लेंगे। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट भी डालेंगे हम, तो इसे भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। और इन सबको डाल करके अच्छे से मिलाते हुए हम भून लेंगे मसालों को। तो तब तक से भूनेंगे कि इसका कच्चापन चला जाए मसाला। देखिए ये भून चुका है अब लगभग, और ये सब सॉफ्ट हो, हो चुका है, मतलब टमाटर जो है पूरा अच्छे से गल चुका है। तो ये देखिए, तो इसे अब हम ना रख देंगे और ये ठंडा जब हो जाएगा तब हम इसमें जो है भरेंगे। तो ये मैं गैस बंद कर दे रही हूँ और ये देखिए हमारा ये भुन चुका है। तो गैस बंद कर देते हैं और इसे रख देंगे निकाल करके ठंडा होने के लिए। तो ये मैं रख दे रही हूँ। और अब चलते हैं बनाने लौकी का जो बनाया है मैंने नमकीन खीर, जिसे हम लोग बिहार में लौकजाबर कहते हैं। तो इसके लिए ना बहुत ही अच्छा मतलब जो खींचा कद्दू होता है ना वो लीजिएगा, मतलब जिसे जिसमें मतलब बीज नहीं पड़ा हो, मतलब बीज ज़्यादा कड़ा ना हो। और इसे दे, दे देखिए ये चेक करने का तरीका है, नाखून आप इस तरह से दबा के देखेंगे ना तो ये आसानी से नाखून जिसमें मतलब चला जाता है, तो आप समझिए कि ये बहुत ही खींचा है, मतलब कद्दू जो है। तो आ, मतलब हाफ लगेगा, मैं हाफ का यूज करूँगी। और ये देखिए बीज में दिखा रही हूँ, ये देखिए कितने आसानी से ये मतलब नाखून से ही कट जा रहा है, यानी कि बहुत ही अभी जो है खींचा है, मतलब जिसे भतिया भी हम लोग कहते हैं। तो इसे हम पतले पतले मैं इसे छील करके और धो ली हूँ और इसे पतले पतले हम इस तरह से काट लेंगे। तो ये सारा मैंने काट चुकी हूँ ये कद्दू को। और ये चावल लेंगे, अरवा चावल लिया है मैंने एक कप, मतलब दो दो सौ पचास ग्राम के करीब ये चावल है। और इसमें तिल डालेंगे टू टेबल स्पून। तो तिल से ना बहुत ही अच्छा और अलग स्वाद आता है, आप इस प्रकार ज़रूर बना करके देखिए एक बार। तो दो मतलब चम्मच के करीब इसमें तिल डाला है, तो तीन चम्मच इसमें तिल लगेगा, बट अभी मैं दो चम्मच यूज कर रही हूँ और एक चम्मच मैं बाद में यूज करूँगी, वो मैं दिखाऊँगी आपको बाद में इस वीडियो में। तो, तो इस ना सिसमम यानी इस तिल को हम अच्छे से धो करके और मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। और मिक्सर ग्राइंडर नहीं तो आप सिलवट के ऊपर भी पीस सकते हैं।
तो ये देखिए अब मैं गैस पे ना कुकर एक चढ़ाई हूँ और इसमें ना हम डालेंगे एक एक टेबल स्पून घी डालेंगे इसमें हम। तो ये घी में बनता है ना, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में ये लौकजाबर जो है। और इसमें ना दो बे लीफ मैंने मतलब तेज़ पत्ता डाला है और एक चम्मच इसमें मैं जीरा डाल रही हूँ। और इसमें तीखा, हल्का तीखा के लिए एक लाल मिर्च डाला है मैंने। तो इन सबको ना थोड़ा सा ये जब मिर्ची जो है हल्का जल जाए तब हम इसमें कद्दू डाल देंगे। तो ये मैं डाल दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये ना बिहार का ट्रेडिशनल रेसिपी है, लौकजाबर जिसे कहते हैं, लौकी का खीर, जो कि ये नमकीन बनता है। कई जगह पे मीठा भी बनाते हैं लोग, बट ये नमकीन ही बनता है और बहुत ही अलग इसका टेस्ट आता है। एक बार आप ज़रूर इसे बना करके देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो ये ना इस तरह से हम चलाते हुए इसे हल्का सा एक दो से तीन मिनट पहले हम इसे कद्दू को हल्का भून लेंगे। और हल्का सा ये जब ना थोड़ा सॉफ्ट हो जाए कद्दू तब हम इसमें डालेंगे चावल। और अब ना इसमें से हम ये जो है ना तेज़ पत्ता जो है निकाल लेंगे। इसमें से ये फ्लेवर आ चुका है तेज़ पत्ते का, तो इसे हम बाहर कर लेते हैं। और ये चावल को मैंने धो करके रख दी थी, तो ढाई सौ ग्राम के करीब मैंने अरवा चावल लिया है, एक कप है, तो इसे हम इसमें डाल देंगे। और ना दोस्तों ये अरवा चावल जो है ना, नया अगर चावल हो ना तो नया चावल का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, आ, क्योंकि ना मतलब उसमें एक अलग अलग सा मीठापन रहता है नया अरवा चावल में। तो उससे ज़रूर आप अगर बनाइएगा, अगर है तो, और नहीं है तो पुराना चावल से भी बना सकते हैं, लेकिन चा, अरवा चावल ही होना चाहिए। और ये तिल को जो हमने पीस कर रखा है मिक्सी में, मतलब सिसमम को, तो इसको भी हम इसमें डाल देंगे। तो इससे ना बहुत ही एक अलग सा टेस्ट आता है। आप इसे ज़रूर एक बार बना करके देखिए, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में दोस्तों। तो ये हम इसमें डाल देंगे। और ये थोड़ा सा मैं ना इसको इसमें पानी डाल के इसको रिंस करके भी डाल दे रही हूँ। और इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे सबको अच्छे से। तो थोड़ा सा कद्दू में भी पानी ये देखिए छूट गया है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो एक कप चावल लिया है मैंने इसी कप से, तो चार कप के करीब पानी डालेंगे हम, तो जिससे कि ना अच्छा बनता है ये। तो ये मैं डाल दे रही हूँ दो कप, ये तीसरा कप, और मैं थोड़ा सा डालूँगी, मतलब चार कप के करीब मैंने, मतलब साढ़े तीन या चार कप के करीब पानी डालिए तो तो अच्छा बनता है। तो ये मैं डाल दे रही हूँ चार कप के करीब पानी और इन सबको मिला करके मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और अब हम इसमें ना कुकर में ढक्कन लगा करके दो विसिल आने तक इसे हम कुक कर लेंगे, पकाएंगे। तो और तब तक से मैं इधर बना रही हूँ ये शिमलामिर्च का भरवा ना, तो ये ठंडा हो चुका है मसाला ये अब। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि भर लेंगे, मतलब स्टफिंग कर लेंगे इसमें जो हमने फ्राई करके रखा हुआ है शिमलामिर्च को। तो इसमें हम इस ये मसालों को स्टफिंग कर लेंगे। तो ये मैं चम्मच के सहायता से इसमें भर ले रही हूँ। तो ना ये जो है ना भरने से पहले ना इसमें थोड़ा सा नमक हम डालेंगे दोस्तों, जिससे कि ना ये जब हम खाएंगे ना तो इसमें नमक जो है अंदर तक पता चलेगा शिमलामिर्च में। तो ये थोड़ा थोड़ा मैं नमक इसमें डाल दे रही हूँ, हल्का सा स्प्रिंकल कर ले रही हूँ। और अब हम इसमें मसाला भरेंगे। तो ये टिप ज़रूर फॉलो कीजिएगा, मतलब ये शिमलामिर्च में ना थोड़ा सा नमक ज़रूर डालिएगा पहले, मसाला भरने से पहले। तो जब हम खाएंगे ना तो मतलब अच्छा ज़्यादा लगता है, शिमलामिर्च में नमक का टेस्ट आता है। तो इस तरह से ना मैं चम्मच के सहायता से ये पूरा मसाला जो है भर ली हूँ। और ये देखिए हमारा कितना अच्छा लग रहा है। और ये बस थोड़ा सा मसाला बच गया है। तो ये जो है ना, ये जो मतलब भर के हमने रखा है, इसको हम पहले तो फ्राई कर चुके थे ना इसे, बट अब हम केवल हल्का सा फ्राई करेंगे, स्लो फ्राई। और इधर में हमारा लौकजाबर भी बन रहा है, तो ये दो विसिल इसमें आ गया है। देखिए जो हम कद्दू का खीर बना रहे हैं, नमकीन खीर, तो इसमें भी ना दो विसिल आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस बंद कर देंगे और इसे मैं अब रख दे रही हूँ। और जब ठंडा हो जाएगा तो मैं दिखाऊंगी इसे खोल करके, ढक्कन हटा करके। और इधर एक मैं पैन चढ़ाई हूँ और इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे अब, ज़्यादा नहीं। और इसको ना इस तरह से पैन में ना तेल को मतलब अच्छे से इस इस तरह मिला लेंगे। और ये जो हमने भर के रखा है ना शिमलामिर्च को, तो इसे हम एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो शिमलामिर्च का जो है ना पहले ही इसीलिए मैं फ्राई करती हूँ, ताकि जब हम मसाला ये भर करके फ्राई करें ना तो बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़े, बस केवल हल्का सा ही फ्राई करेंगे, जिससे कि ना शिमलामिर्च के अंदर जो है मसाले का फ्लेवर चला जाएगा। और ये जो है हो चुका है, ये देखिए मैं स्टीम इसका निकाल दे रही हूँ। और ये देखिए हमारा लौकजाबर बन करके तैयार है।
ये देखिए दोस्तों, तो अभी भी इसमें बाकी है कुछ कुछ चीज़ मिलाना। तो इसमें ना हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा एक, मैं बोली थी ना कि एक टेबल स्पून और तिल लगेगा, तो इसे हम ना ड्राई रोस्ट कर लेंगे तिल को, मतलब सिसमम को। तो इसमें ना अब हम इसके इस खीर जो है इसमें हम इसको डालेंगे। तो इससे ना बहुत ही अच्छा अलग टेस्ट आता है, सोना सोना सा तिल का, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे दूध। तो दूध को मैं गरम कर ली हूँ और गरम करके एक कप के मतलब जिस चावल जिस मेजरमेंट कप से मैंने चावल लिया था उसी कप से मैं एक कप दूध डाल रही हूँ। तो दूध की मात्रा कम बेसी किए जा सकता है। अगर आप अभी अभी बना रहे हैं, तुरंत खाना है, तो आप इतने इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये देखिए इस तरह से आप आ, मतलब सर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अगर मतलब थोड़ा देर के बाद खाएंगे ना तो ये तो ये ना खीर जो है और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो इसके तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा और दूध इसमें ऐड कर सकते हैं, मतलब दो कप हम इसमें दूध डाल सकते हैं। बट हमारा अभी क्योंकि ना अभी हम लोग का लंच का टाइम हो चुका है, तो इसीलिए मैं अभी इसे सर्व करके दिखाती हूँ आपको। और ये हमारा ना इधर ये फ्राई हो चुका है। आ, तो इसे ना हम पहले इसीलिए फ्राई करते हैं दोस्तों कि इसे अगर हम इस तरह से पलट करके फ्राई करेंगे ना तो इसका मसाला जो है पूरा निकल जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों हम पहले ही मतलब शिमला मिर्च को फ्राई कर लेते हैं, शैलो फ्राई। और इसके बाद जब मसाला भरते हैं ना तो मसाला डालने के बाद में इसे हल्का फ्राई करते हैं, जिससे कि इसके अंदर मसाले का टेस्ट जो है शिमला मिर्च में अच्छे से चला जाए। तो ये देखिए हमारा हो चुका है। और ये मैं ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर बना करके देखिए दोस्तों, मतलब मज़ा आ जाएगा आपको खाने में, इतनी टेस्टी लगती है ये शिमला मिर्च का भरवा। तो ये हमारा हो चुका है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। आ, लंच का टाइम भी हो चुका है। तो ये ये मैं सर्व कर ले रही हूँ, ये लौकीजाबर और ये साथ में शिमला मिर्च का भरवा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी सा। और साथ में मैं हरी चटनी और थोड़ा सा सलाद के साथ, मतलब सैलेड जिसे कहते हैं हम लोग तो आम बोलचाल के भाषा में सलाद ही कहते हैं। तो ये सैलेड और हमारा ये लौकी और चावल का नमकीन खीर और हमारा शिमला मिर्च का भरवा और साथ में मैं हरी चटनी धनिया पत्ते की सर्व की हूँ।
और इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे ज़रूर एक बार बना करके ट्राई करके देखिए दोस्तों। और दोस्तों मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिले। और हाँ दोस्तों, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों कुछ नए रेसिपी के साथ में नए वीडियो में, तब तक बाय बाय।